Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे alamin sn injection के बारे में, क्या होता है, कहाँ इस्तेमाल करना है, क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, सब कुछ जानेंगे, कितना देना रहता है, क्या करता है बेसिकली सब कुछ। तो देखते रहिए वीडियो को, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। दोस्तों हमारे व्यूअर हैं, उनकी डिमांड थी कि भाई alamin sn injection को समझाइए क्या होता है ये। तो दोस्तों यहाँ पे एलामिन इंजेक्शन जो है एक प्रोटीन इंजेक्शन है, ठीक है। आपने कभी नहीं सुना होगा कि प्रोटीन का कोई इंजेक्शन आता है, आयरन का आता है, कैल्शियम का आता है, विटामिन के आते हैं, लेकिन प्रोटीन का कभी नहीं सुना होगा, ठीक है। तो ये प्रोटीन का इंजेक्शन होता है। प्रोटीन इन द सेंस कि भाई प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है, अमाइनो एसिड से। तो ये अमाइनो एसिड का इंजेक्शन है। अगर आप ये बॉडी में लोगे तो आपकी बॉडी में ये प्रोटीन को बढ़ाएगा, ठीक है। तो पहली चीज क्लियर कि ये प्रोटीन के लिए दिया जाता है। दूसरी बात क्या है, ये जो इंजेक्शन आता है ड्रिप के फॉर्म में आता है, ऐसे कोई डायरेक्ट नस में नहीं डालना है एम्पुल फोड़ के, ये ड्रिप ड्रिप आती है और ये चढ़ाई जाती है, ठीक है। दो तीन घंटे तक चलती है। हंड्रेड एम एल, दो टू हंड्रेड एम एल की ऐसे ड्रिप आती है इसकी, ठीक है। तो कीमत की बात करें, अगर टू हंड्रेड का ड्रिप लेना चाहते हैं इंजेक्शन का इसका, तो आपको लगभग लगभग चार सौ पिचासी या पाँच सौ रुपये का मिलेगा, बहुत महंगा आता है, ठीक है। इसको भी हम समझेंगे कि क्यों महंगा आता है। पहले आप समझ लो कि भाई ये कौन बनाता है। अल्बर्ट डेविड कंपनी है एक, अल्बर्ट डेविड फार्मा लेबोरेटरीज या लिमिटेड क्या है जो भी है, तो वो इसको बनाती है, ठीक है। इसका कोई ऐसा सब्स्टिट्यूट नहीं आता है मार्केट में, सब्स्टिट्यूट आता है लेकिन वो क्या कैप्सूल के फॉर्म में आता है। एमटोर कैप्सूल आता है, वो भी यही सब प्रोवाइड करता है जो ये देता है, थोड़ा उन्नीस बीस अंतर हो सकता है। तो एमटोर कैप्सूल आता है, वो ओरली दिया जाता है, सब्स्टिट्यूट इसका डायरेक्ट तो कोई भी नहीं है, इसलिए ये थोड़ा कम चलता है और डॉक्टर इसको बहुत कम लिखता है क्योंकि महंगा भी है और डॉक्टर दूसरी चीज़ों से काम चला लेता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये अमाइनो एसिड का इंजेक्शन है। कोई भी कंपनी अमाइनो एसिड का इंजेक्शन नहीं बनाती, अगर आपको पता हो तो मुझे कमेंट करके बताएं। ये Alamin injection amino acid provide करता है आईवी के रूप में और बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो इसलिए इसको क्या है कि 25 से लेकर 30 डिग्री टेम्परेचर पर रखना पड़ता है। ज़्यादा टेम्परेचर पे ये ख़राब हो जाएगा, इसका कोई मतलब नहीं बचेगा, इसलिए थोड़ा लो टेम्परेचर पर रखा जाता है। बात करें कि भाई ये इसका यूज़ क्या होता है, डॉक्टर इसको क्यों लिखेगा, alamin sn injection को क्यों लिखेगा। दोस्तों यहाँ पे कई बार क्या होता है कि हमारी बॉडी में वीकनेस हो जाती है, मसल्स की स्ट्रेंथ खत्म हो जाती है, प्रेगनेंसी के टाइम पे बॉडी के अंदर इस प्रोटीन बचते नहीं है, ठीक है। या कोई भी व्यक्ति नॉर्मली प्रोटीन नहीं ले पा रहा तो उसकी बॉडी में से प्रोटीन की कमी हो जाती है। तब भाई सपोज किसी की बॉडी में प्रोटीन कमी हो गई, उसकी मसल्स के अंदर ग्रोथ नहीं है, वो कितना ही विटामिन खा ले, कितना ही आयरन खा ले, लेकिन उसकी जो मसल्स की जो स्ट्रेंथ होती है वो तो प्रोटीन से ही मिलेगी ना। तो प्रोटीन इनडायरेक्टली आपके वजन को भी बढ़ाता है, ठीक है, डायरेक्टली नहीं बोल रहा हूँ, बट आपकी बॉडी में प्रोटीन होना ज़रूरी है। तो प्रोटीन की कमी होने की वजह से जो वीकनेस आई है उसको दूर करने के लिए डॉक्टर इसको लिखता है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से सप्लीमेंट के रूप में दिया जा रहा है।
आप प्रोटीन नहीं ले पाए हो, आपकी बॉडी में प्रोटीन कम हो गया तो आप एलामिन इंजेक्शन लगवा सकते हो, ठीक है। वो डॉक्टर की देख रेख में लगता है, ऐसा नहीं कि कोई भी लगा ले, ये हॉस्पिटल के यूज़ के लिए होता है, बहुत ही रिस्की भी होता है एक प्रकार से। जैसे आयरन सुक्रोज रिस्की होता है, ऐसे ही ये भी रिस्की होता है। उसमें अपन आयरन को डायरेक्ट बॉडी में ले रहे हैं, तो इसमें आप प्रोटीन को डायरेक्ट बॉडी में ले रहे हो, तो ये थोड़ा रिस्की भी होता है। आप समझते हो दोस्तों इसके अंदर पाया क्या जाता है। बात कर रहे थे जो ड्रिप आती है alamin sn की, तो भाई उसमें होता क्या है दोस्तों, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब कि अगर मैं बोलना शुरू करूंगा तो आप भी बोर हो जाओगे। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देखें, कुछ चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि एल आर्जिनिन है, L lysine, L leucine, L threonine, L arginine के अलावा L histidine, L valine, proline, saline, glycerine, ये बहुत सारे इसमें मॉलिक्यूल, ग्लूटामिक एसिड भी है, ऑर्निथिन है, ये टायरोसिन, ये क्या है, सारे के सारे अमाइनो एसिड इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। तो लिस्ट है बहुत लंबी, ये इतने सारे मॉलिक्यूल्स को इसके अंदर एक ही में डाला गया है, इसलिए थोड़ी इसकी कीमत ज़्यादा है। सो ठीक है, ये हो गई बात कि इसमें पाया क्या जाता है। यहाँ पे आप पढ़ लीजिएगा, पूरी लिस्ट में आपको दूंगा। बात करेंगे कि इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या क्या हो सकते हैं, कि जो alamin sn इंजेक्शन है वो किसको नहीं दिया जा सकता, ठीक है भाई। मान रहा है अच्छा है, ताकत देता है, प्रोटीन को बढ़ाता है अमाइनो एसिड के द्वारा, तो किसको नहीं देना। देखो भाई, किसी को एलर्जी है amino acid injection से, अगर किसी को एलर्जी है तो उसको बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है। किसी के शरीर में ऑक्सीजन की कमी है, हाइपोक्सीमिया है, तो उसको नहीं देना, हाइपोक्सिया कंडीशन होती है उसमें नहीं देना है। साथ में अगर सोडियम की कमी है, उसके बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स निकल गए, सोडियम कम हो गया है, तब नहीं देना है। साथ में मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो गया, मतलब कि एक मेटाबॉलिक एसिडोसिस एक कंडीशन होती है जो कि आदमी का पूरा मेटाबॉलिक एसिड ही बढ़ जाता है, मतलब कि उसकी कंडीशन में एसिड बढ़ जाता है, ऐसा आप समझ लो कि बहुत बड़ा टॉपिक है ये भी, कभी डिटेल में देखेंगे। तो ये क्या होता है, बॉडी फ्लूइड्स के अंदर एसिडिटी बढ़ जाती है, इसलिए क्या होता है कि एडिमा, सूजन वगैरह आ जाती है, तो वाटर होल्ड कर लेते कर लेती है बॉडी। सो इन कंडीशन में नहीं देना। बात करें अगर साइड इफेक्ट की, देखो भाई साइड इफेक्ट क्या हो सकता है भाई, सोडियम की कमी हो जाएगी। सोडियम इससे क्या होता है कि कम हो जाता है, तो इसलिए हमेशा कहा रहा है भाई कि सोडियम ऑलरेडी पहले से कम ना हो, ठीक है। तो जिस जगह पे इंजेक्शन लगता है ये वाला, जिस जगह पे आप बोतल लगाओगे, ड्रिप लगाओगे, वहाँ पे क्लोटिंग हो सकती है। ऐसा लगेगा कि क्लोटिंग बहुत ज़्यादा, ऐसे ऊपरी क्लोटिंग नहीं, अंदर अंदरूनी नस में क्लोटिंग हो सकती है। कई बार देखा गया है ऐसा कि नस के अंदर थोड़ी सी क्लोटिंग हो जाती है। नोसिया, वोमिटिंग, डायरिया, ये नॉर्मल से इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं कई पेशेंट्स में। तो ये होता है दोस्तों S N Alamin SN injection. अब वही बात की जाए कि भाई इसका डोज क्या होता है, तो डोज यही दोस्तों दोस्तों कि एक दिन में आप एक बोतल लगा सकते हो, दो से तीन दिन तक ये ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो ये ज़रूरत के हिसाब से, ठीक है। अगर प्रोटीन टेस्ट करेंगे भाई कितना क्या आ रहा है, तो उसके अनुसार ये डॉक्टर लगा सकता है। लेकिन डॉक्टर क्या पहले ट्राई करता है भाई डाइट से, कैप्सूल से, तब भी नहीं बढ़ रहा होता है, तब कहीं जाके ये ड्रिप चढ़ाना पड़ता है। तो ये होता है दोस्तों क्या Alamin SN injection. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करो, नए चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, जय हिंद, वंदे।